mujhe mat satao को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं और ऐसे ही कुछ और सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोला जाता है ये भी सीख लेते हैं। मुझे मत सताओ को इंग्लिश में आप कह सकते हैं don't tease मी या don't bother मी, यानी कि सताना का मतलब होता है किसी को परेशान करना। तो आप कह सकते हैं don't tease मी या don't bother मी। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि कृपया जब मैं पढ़ रहा हूँ तो मुझे परेशान मत करो या मुझे सताओ मत, तो आप कह सकते हैं don't bother me while I am studying please. Don't bother me while I am studying please. या अगर आप ये कहना चाहें कि जब मैं अपने प्रोजेक्ट पर काम कर रहा हूँ तो कृपया मुझे परेशान न करें, तो आप कह सकते हैं please don't bother me when I am working on my project. या अगर आप ये कहना चाहें कि मुझे छोटी-छोटी बातों से परेशान मत करो या सताओ मत, मुझे कुछ महत्वपूर्ण काम करने हैं, तो आप कह सकते हैं don't bother me with trivial matters, I have important things to do.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।